नमस्कार दोस्तों। दोस्तों आज जिस स्टॉक की मैं चर्चा करने वाला हूं उसके ऊपर आप कह सकते हैं कि एक कंप्लीट एनालिसिस का वीडियो काफ़ी लंबा, काफ़ी डिटेल मैं पिछले क्वार्टर में लेकर के आया था। और अब दोस्तों mtar टेक्नोलॉजीज़ में जो बहुत सारे निवेशकों के मन में सवाल है कि जब मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूं दोस्तों 6 मार्च की तारीख है, 1830 के आसपास स्टॉक सेटल डाउन हो रहा है। लास्ट टाइम जब हम वीडियो बना रहे थे, इस पर चर्चा किए थे, मैंने कहा था अगर 2000 का लेवल टूटता है तो फिर एक बड़ी गिरावट के लिए प्लीज़ प्लीज़ तैयार रहें। और आप देखें 2000 का एमटार टेक तोड़ा है, उसके बाद 1830 तक आ चुका है। करेंटली मैं आपको बता दूं, मेरा जो लॉन्ग टर्म का विजन है एमटार टेक को लेकर के या लॉन्ग टर्म की जो चीज़ें हैं वो अभी भी बिल्कुल भी चेंज नहीं हुई है। और यकीन मानिए जो कंपनी के जो मैनेजिंग डायरेक्टर साहब हैं उनका जो मैं एक इंटरव्यू देखा जी बिजनेस में, उसके बाद मेरे को ना आईटीसी के आप कह सकते हैं टॉप मैनेजमेंट की याद आ गई, जब उन्हें हर कोई बात कहता था कि भाई आप एक्विजिशन क्यों नहीं कर लेते, फटाफट एक्विजिशन कर लीजिए, स्टॉक आपका क्यों नहीं चल रहा है। उन्होंने बहुत ही अच्छे वर्ड उस समय यूज़ किए थे कि भाई देखिए, जहां हमको आप कह सकते हैं ऐसा लगेगा कि ग्रोथ है, जहां हमको मार्केट अपॉर्चुनिटी दिखेगी, हम वहीं पर निवेश करेंगे। और एग्जैक्टली चीज़ इन्होंने भी कही। उन्होंने कहा देखिए आप एक बात समझिए कि हर कोई सिर्फ नंबर्स की चर्चा कर रहा है, कोई भी ये नहीं देख रहा है कि mtar टेक में आने वाले समय में कितनी सारी चीज़ें हो रही हैं, इवन कितनी सारी चीज़ें हो गई हैं। सैटेलाइट आप कह सकते हैं जो, अ, सैटेलाइट बिजनेस में जो एफ डी नॉर्म्स रिलैक्सेशन आया है उसके ऊपर उन्होंने चर्चा की। एक एक करके मैं चर्चा करूंगा दोस्तों, लेकिन मैं आपको एक जो पृष्ठभूमि समझाने की कोशिश कर रहा हूं कि mtar टेक शॉर्ट टर्म के लिए नहीं, मीडियम टर्म के लिए नहीं, बल्कि मैं ये कहूँगा कि लॉन्ग और वेरी लॉन्ग टर्म के लिए स्टॉक है। बहुत सारे निवेशकों का ये डर है कि भैया लगातार प्रमोटर के उसमें स्टेक कर रहे हैं, स्टेक सेल कर रहे हैं, इसको लेकर के भी उन्होंने बहुत ही सधा हुआ जवाब दिया। तो यदि आप mtar टेक में निवेशित हैं या निवेश की सोच रहे हैं, प्लीज़ इस वीडियो को पूरा देखिएगा। आपको फ्यूचर में क्या होने वाला है या फ्यूचर में किस प्रकार की ग्रोथ की अपॉर्चुनिटीज़ हैं, और आप जब सेकंड पार्ट इस वीडियो का देखेंगे, उसे अगर पूरा देखेंगे आप समझ में आएगा कंपनी इतनी ज़्यादा बुलिश क्यों, और खास करके क्वार्टर फोर में थोड़ा बहुत आपको कुछ पॉजिटिव असर दिखेगा, but financial year 25 will be the big game changer दोस्तों, ठीक है। लेकिन आगे बढ़ने से पहले दोस्तों, अगर आप इस चैनल पहली बार आए हैं प्लीज़ सब्सक्राइब का बटन दबाएं, वीडियो अच्छी लगती हो लाइक ज़रूर कीजिएगा। आप ऐसा करते हैं दोस्तों चैनल की ग्रोथ होती है, बहुत बहुत मोटिवेशन मिलता है, ठीक है। अब आते हैं दोस्तों वापस अपने टॉपिक पे। देखिए mtar टेक दोस्तों, कंपनी के टॉप मैनेजमेंट ने कहा है कि भाई देखिए जो सबसे पहली बात चर्चा कर लेता हूँ कि प्रमोटर आप कह सकते हैं जो निवेशकों का कंसर्न है कि प्रमोटर स्टेक सेल कर रहे हैं, उन्होंने बहुत अच्छा कहा। उन्होंने कहा भाई देखिए हमारी कंपनी बहुत पुरानी है, it's more than fifty years old है दोस्तों, और जो प्रमोटर हैं वो बहुत सारी जगह आप कह सकते हैं, और जो वो स्टेक सेल कर रहे हैं वो आप ये कह सकते हैं कि जो टॉप मैनेजमेंट के लोग हैं या जो कंपनी में अभी कार्यरत है वो नहीं बेच रहे हैं, ठीक है। जो भी जिनके पास बहुत पुराना स्टॉक है, ठीक है, जो आईपीओ के बाद से भी नहीं बेचे हैं, थोड़ी बहुत उसमें सेल कर रहे हैं। बल्कि उन्होंने ये कहा जितनी सेल होनी थी वो ऑलरेडी हो चुकी है, बट मोर और लेस एमटा टेक इंस्टीट्यूट, आप कहते हैं इंस्टीट्यूशनल कंपनी आप कह सकते हैं इसको मोर और लेस। तो उन्होंने ये आश्वस्त किया है कि भाई देखिए प्रमोटर की होल्डिंग जो आप कह सकते हैं जो आपको कम दिख रही है वो ऐसा इसलिए बिल्कुल भी नहीं है कि कंपनी कहीं इश्यूज हैं। और देखिए मैं हमेशा कहता हूँ मैनेजमेंट जो बात कह रही है वही आपको और मुझे पता चलेगा और उसी के बेस पे हम चर्चा कर सकते हैं। और करेंटली जिस प्रकार से उन्होंने बात कही है, और जब आप डेटा भी देखेंगे ना एमटा टेक की एक्चुअली बेच कौन रहा है, आपको समझ में आएगा कि जो प्रमोटर की जो सेलिंग हो रही है वो मेन लोग नहीं कर रहे हैं, बल्कि वो निवेशक जो पुराने डायरेक्टर थे जो कंपनी छोड़ चुके हैं या फैमिली बिजनेस में बहुत पुराने समय से हैं, जिनका मैनेजमेंट के साथ कोई जुड़ा नहीं है, बस अब उनके पास स्टेक है तो वो सेल कर रहे हैं, वो ज़्यादातर लोग इसमें स्टेक सेल कर रहे हैं, ठीक है। एक काफ़ी एक और अच्छी चीज़ उन्होंने कही कि भाई देखिए एमटार टेक्नोलॉजीज़ को लेकर के आने वाले समय में मार्जिन को लेकर के कुछ बहुत जो इश्यूज़ हैं वो बिल्कुल भी नहीं होने वाले, ठीक है। और एक कंपनी जो बहुत बड़ी कंपनी बोर एनर्जी, उसको लेकर के जो एक कंपनी वहाँ से जो बयान आया था कि भाई हम कॉस्ट ऑप्टिमाइजेशन करने वाले हैं और बहुत कुछ ऐसे स्टेप्स उठाने वाले हैं जिससे शायद हमको डेट देखने को मिले, उसका असर कंपनी में नहीं होगा क्योंकि कंपनी और भी बड़े क्लाइंट्स की ओर डाइवर्सिफाई कर रही है। उन्होंने अभी भी कुछ भी कुछ बहुत डिस्क्लोज होने को बात नहीं की। कंपनी ने स्मॉल सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल को लेकर के बात कही कि हाँ भाई कुछ बड़ी कंपनी जो फॉरेन की एमएनसीज के साथ टाई अप चल रहा था, बट उनका एक बयान जो मुझे बहुत अच्छा लगा कि भाई देखिए टाई अप्स ओके होंगी, जॉइंट वेंचर भी शायद हम करें, बट हमारा जो मेन फोकस है वो खुद का व्हीकल बनाने का, यानी कंपनी कह रही है कि हम खुद से बनाएंगे स्मॉल आप कह सकते हैं स्मॉल सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल को, ठीक है। तो ये इस बात को दर्शाता है कि कंपनी कितनी ज़्यादा बुलिश है। हाँ, कंपनी ने अब ये भी ज़रूर कहा कि जो नॉर्म्स है रिलैक्सेशन के, ये टेक्नोलॉजी ट्रांसफर में बहुत आप कह सकते हैं फ़ायदा देंगे। और देखिए कंपनी ये भी कह रही है कि विजन लॉन्ग टर्म का है, और इसी को लेकर के जो सेकंड पार्ट इस वीडियो का, वहाँ पर आपको समझ में आएगा कि क्यों एमटार टेक लॉन्ग टर्म की मुझे चीज़ें लगती हैं। और even short to medium term में थोड़े कंसर्न हैं, लेकिन वो अगर आपका विजन फाइनेंशियल 25 में है तो मुझे लगता है mtar tech is a good choice दोस्तों। बट आपको डिसाइड करना है कि ये आपके रिस्क प्रोफाइल में है या नहीं। प्लीज़ अपने वित्तीय सलाहकार से सलाह लें कोई भी पोजीशन बनाने से पहले, ठीक है। तो अब चलते हैं सीधा वीडियो के सेकंड पार्ट की तरफ दोस्तों। तो दोस्तों सबसे पहले चलते हैं हम लोग थोड़ी सी ऑर्डर बुक में। तो देखिए यहाँ पे आपको साफ देखने को मिल रहा होगा ये recipient of major new orders. आप देखते हैं एग्जिस्टिंग बिजनेस, यहाँ पे आप कह सकते हैं जो परसेंटेज वाइज, क्योंकि देखिए एमटार टेक में अगर आप निवेश कर रहे हैं, जो मैंने पहले कहा, आप सिर्फ एमटार टेक एक कंपनी में ना सोचते हुए देखें, बहुत ज़्यादा वेल डाइवर्सिफाइड कंपनी है। हाँ, आप ये ज़रूर कह सकते हैं कि जो ओवरऑल कंपनी है वो क्लीन एनर्जी में ज़्यादा बिजनेस करती है। आप देखें यहाँ पे लगभग 295.4 करोड़ रुपीस का ऑर्डर रिसीव हुआ है वेरियस सेक्टर में, कहाँ कहाँ पे, including clean energy, civil nuclear power, fuel cell और हाइडल में, स्पेस में, डिफेंस प्रोडक्ट में और अदर में। क्वार्टर थ्री में आप देख सकते हैं diversified order book of 1179 crore 31 दिसंबर। ये जो चीजें हैं ये 31 दिसंबर तक की बात हो रही है। यहाँ पे आप देखें तो सबसे ज्यादा जो बिजनेस आपको देखने को मिलेगा 65.9% क्लीन एनर्जी में, फ्यूल सेल, हाइडल और पावर में। फिर आप देखेंगे यहाँ पे क्लीन एनर्जी, आप कह सकते हैं क्लीन एनर्जी सभी सिविल न्यूक्लियर पावर, ठीक है, एक दो। फिर आप देखेंगे यहाँ स्पेस में 11.2% बिजनेस का स्पेस से आता है, स्पेस सेक्टर से आता है, स्पेस से नहीं कहना चाहिए, स्पेस सेक्टर से आता है दोस्तों। फिर डिफेंस से company 4.6% and then product and other 4.6%। तो आप देखें वेल डाइवर्सिफाइड ऑर्डर बुक है। सबसे ज्यादा बिजनेस का फ्यूल सेल, हाइडल और अदर से आता है। और अगर इसमें सिविल न्यूक्लियर पावर भी जोड़ देंगे तो अप्रोक्सीमेटली मोर देन आप ये कह सकते हैं 75% या अप्रोक्सीमेटली 78% जो टोटल हिस्सेदारी है वो क्लीन एनर्जी से कंपनी के पास आती है दोस्तों, ठीक है। आप देखें order book buildup in crore में आप देखेंगे 30 सितंबर 2023 की बात हो रही है तो ये 997 करोड़ थे, जो 31 दिसंबर को आप देखें 2023 में 1178 करोड़ आ गया था, ठीक है। Sales restated at order book वो इतने करोड़ रुपए का है। तो देखिए आज समझिए एक चीज को कि कंपनी जो है लगातार धीरे धीरे आगे बढ़ रही है, लेकिन चैलेंजेस ग्रीन एनर्जी, ग्रीन आप कह सकते हैं क्लीन एनर्जी से जिस प्रकार के बिजनेस आने की आशंका थी वो उस प्रकार की चीजें नहीं आई हैं, ठीक है। और मैं इसीलिए कह रहा हूं मार्च के बाद वाला जो क्वार्टर आने वाला है वो आपको अपनी रडार में जरूर रखना चाहिए, ठीक है। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, वन सेकेंड मैं इसे थोड़ा मिटा दूं। हाँ, आप देखिए यहाँ पे नाइन मंथ क्वार्टर थ्री और फिर नाइन मंथ के फाइनेंशियल ट्वेंटी फोर में आप देखेंगे कंपनी का जो रेवेन्यू है आप देखें ईयर ऑन ईयर में तो साफ साफ आपको देखने को मिल रहा है गिरावट देखने को मिली है। जहां क्वार्टर थ्री में एक सौ साठ दशमलव दो करोड़ था, वो घट करके एक सौ अट्ठारह करोड़ हो गया है। नाइन मंथ में देखेंगे तो नो डाउट यहां पर आपको जंप देखने को मिल रही है। ग्रॉस प्रॉफिट में देखेंगे तो कंपनी एक साल पहले क्वार्टर थ्री ट्वेंटी फोर में, ट्वेंटी थ्री में एटी फोर रुपए कमाई थी, तो इस बार मात्र सिक्सटी वन करोड़ रहा है। नाइन मंथ में देखेंगे तो यहाँ बढ़ोतरी हुई है। तो नाइन मंथ के प्रोस्पेक्टस में आप देखेंगे तो अभी भी जो चीजें हैं वो थोड़ी अच्छी आपको दिखाई दे रही होंगी। एबिटा आप देखेंगे करोड़ में है, यहाँ पर एक बड़ी गिरावट हुई है एबिटा में दोस्तों, आप देखें ईयर ऑन ईयर की बात कर रहा हूं मैं, ठीक है। और नाइन मंथ में भी आपको यहाँ पर साफ साफ गिरावट देखने को मिल रही है। प्रॉफिट बिफोर टैक्स में तो ह्यूमंगस फॉल है, ठीक है, ह्यूमंगस, ठीक। आप जब यहां पर देखेंगे नाइन मंथ में तो भी आपको गिरावट देखने को मिल रही है। प्रॉफिट आफ्टर टैक्स में देखें एक साल पहले इकतीस दशमलव चार करोड़ थी, वो मात्र दस दशमलव चार करोड़ है। और आप समझ रहे होंगे ये अचानक से जो गिरावट, अचानक से जो कमजोरी है वो क्यों देखने को मिल रही है। नाइन मंथ में भी बहत्तर करोड़ थोड़ा ऊपर से घट के वो इक्यावन दशमलव दो करोड़ में आ गई है दोस्तों, ठीक है। अगर हम थोड़ा वे फॉरवर्ड करते हैं, one second, well balanced portfolio की अगर मैं यहाँ पे चर्चा करूं आपके साथ, सबसे पहला है clean energy civil nuclear power. आप देखें यहाँ पे तो जो नाइन मंथ है फोर्टी पॉइंट फोर करोड़ है, क्वार्टर थ्री में ट्वेल्व पॉइंट नाइन करोड़ निकल के आया है दोस्तों, ये करोड़ में है, ठीक है, ट्वेल्व पॉइंट नाइन करोड़। आपका जो स्पेस सेक्टर से छह दशमलव नौ करोड़ रुपए का बिजनेस आया है। Clean energy fuel cells hydel से सिक्सटी एट पॉइंट एट करोड़। देखिए मैं फिर कहा फ्यूल सेल हाइडल अदर ये सबसे बड़ा बिजनेस का सोर्स है एमटार टेक्नोलॉजी के लिए दोस्तों, ठीक है। वन सेकेंड, तो देखिए मैं इसीलिए कह रहा हूं कि अगर आप एमटार में निवेश कर रहे हैं आप समझिए कि ये कितनी वेल डाइवर्सिफाइड कंपनी है, ठीक है। और ऐसी कंपनीज में होता ही है दोस्तों, कोई भी एक सेक्टर में कहीं ऊपर नीचे होता है तो चीजों में प्रॉब्लमेटिक देखने, प्रॉब्लम देखने को मिलती है। लेकिन जब आपका जो मेन सोर्स है, जो मेन है, जो ओवरऑल 78% ओवरऑल अगर आप इसे मिक्स कर देते हैं फ्यूल सेल और सिविल न्यूक्लियर पावर को 78% होता है, अगर उसमें कमी आ रही है बिजनेस में तो, तो झटके आपको लगेंगे ही लगेंगे, ठीक है। आप देखिए डिफेंस सेक्टर में आप देखेंगे तो इस बार चार करोड़ रुपए का आया है, प्रोडक्ट एंड अदर से 25.7%। अगर हम ज्योग्राफिकल ब्रेकअप देखें तो आप देखिए यहाँ पे जो क्वार्टर थ्री ट्वेंटी फोर में एक्सपोर्ट से कंपनी को 68%, जी हाँ एक्सपोर्ट ओरिएंटेड बिजनेस है ये, और डोमेस्टिक से 32%, ठीक है। और नाइन मंथ में आप देखेंगे तो ये आंकड़ा और बढ़ के एक्सपोर्ट में 74% हो जाता है। तो एमटार टेक में आप अगर समझ रहे थे कि ये डोमेस्टिक से बहुत ज्यादा बिजनेस पाती नहीं, एक्सपोर्ट ओरिएंटेड बिजनेस है दोस्तों इनका, ठीक है।
अब चलते हैं आगे, परफॉर्मेंस इन चार्ट में बताता हूं। रेवेन्यूज आप देखें यहाँ पे, अगर हम ये आप ईयर की बात है, फाइनेंशियल 20, 21, 22, 23, अब ये पूरा नहीं हुआ, अभी बाकी अभी भी, तो इन स्तरों पे देखेंगे तो 39 प्लस की आप कह सकते हैं स्तर पे बढ़ोतरी हो रही है। कंपनी का एबिटा 38% के तरीके से बढ़ रहा है। प्रॉफिट आफ्टर टैक्स में 49% की जंप है दोस्तों, ठीक है, ये लगातार बढ़ोतरी देखने को मिल रही है। मैं ये कह रहा हूं ग्रॉस प्रॉफिट मार्जिन यहां पर आपको एक गिरावट इस बार देखने को मिल रही है। आप देखें फाइनेंशियल 23 में आपका एबिटा मार्जिन भी बड़ी गिरावट दिखा रहा है, आप देखें यहाँ पे। और जो प्रॉफिट आफ्टर टैक्स के मार्जिन है वो इस बार अभी तक 18% है, यानी ओवरऑल आपको देखने को मिल रहा होगा कि जो परसेंटेज है, मार्जिन है, वो बहुत ज्यादा दबाव में चल रहे हैं कंपनी के दोस्तों, ठीक है। अब आते हैं नेक्स्ट चीज में, मेजर हाईलाइट फॉर इन्वेस्टर्स में। आप देखें दोस्तों, जो कंपनी का थर्ड क्वार्टर दिसंबर निकल के आया है, 26% की आपको डिक्लाइन देखने को मिल रही है रेवेन्यू में year on year. It fell short of market expectation because of the downturn in the clean energy sector. मैंने पहले भी कहा था क्लीन एनर्जी सेक्टर से ही सबसे ज्यादा दबाव देखने को मिल रहा है, और यही कारण है आप देखें यहाँ पे कि जो क्लीन एनर्जी सेक्टर है वहां पे रेवेन्यू में गिरावट हो रही है, जो कि क्या कंट्रीब्यूट करते हैं 58%, ठीक है, और 23 में तो 77% था कंपनी के रेवेन्यू को। आप देखें 9% की गिरावट देखने को मिल रही है पहले 9 महीनों में दोस्तों 24 में। रीजन बहुत कम, few orders getting pushed back to the fourth quarter और फर्स्ट क्वार्टर फिस्कल 25। प्रॉब्लम ये है दोस्तों, बहुत सारे ऑर्डर को ना पुश कर दिया गया, यानी 23 की बजाय आपको वो ऑर्डर एग्जीक्यूट होते या तो क्वार्टर फोर में और कुछ हद तक 25 में, फाइनेंशियल 25 में देखने को मिलेंगे। Barring that, nuclear, defence and product business continue to deliver. One second, हाँ, जो डिफेंस है, न्यूक्लियर है, प्रोडक्ट बिजनेस है, वो लगातार आप देखेंगे तो शानदार ग्रोथ दिखाने को मिल रही है, जिस कारण जो इंपैक्ट क्लीन एनर्जी में थोड़ा बहुत ज्यादा होना था वो कम होकर के आपको देखने को मिल रहा है। Given that clean energy represent a significant portion of its revenue, the EBITDA margins reported a decline of 797 basis point to 20.15%, और जो EBITDA में गिरावट हुई है 47% की हुई है ईयर ऑन ईयर बेस में, leading to a 67% drop in consolidated net profits in quarter 3 of financial year 24 दोस्तों, ठीक है। तो ये ओवरऑल इस प्रकार की चीजें हैं। अब आते हैं कॉन्फ्रेंस कॉल हाईलाइट्स में कि एमटार टेक में जो कॉन्फ्रेंस कॉल की बातें हैं वो किस तरह हो रही हैं, कॉन्फ्रेंस कॉल में क्या कहा गया है। आप देखें यहाँ पे रेवेन्यू गाइडेंस के बारे में क्या कहा गया है, रेवेन्यू में जो गिरावट देखने को मिल रही है 26.1% की ईयर ऑन ईयर, ये सप्लाई चेन इश्यूज के कारण, यानी जो सप्लाई चेन के इश्यूज हैं आपको पता है वो कितने ज़्यादा चल रहे हैं। ओवरऑल जो तमाम जो आप कह सकते हैं, अ, जो सीज हैं, जो समुद्र में आप कह सकते हैं इसराइल पैलेस्टीन, फिर हौतीस रेबल यहाँ लड़ाई कर रहे हैं, यूक्रेन रशिया का वॉर चल रहा है, इसने बहुत बड़ा थ्रेट जनरेट किया है ओवरऑल सप्लाई चेन्स में। आप कह सकते हैं यहाँ पे रेवेन्यू किस प्रकार की एक्सपेक्ट किया जा रहा है दोस्तों, 610 करोड़ रुपए का ओवरऑल फाइनेंशियल 24 में 45 टू 50% की इंक्रीज की बात कही जा रही है रेवेन्यू में फाइनेंशियल 25 में। फाइनेंशियल ईयर 25 में बहुत बड़ा आप कह सकते हैं मिरेकल होने की बात कही जा रही है। फाइनेंशियल 25 को लेकर के इतनी ज्यादा बुलिश है कंपनी, 45 से 50% की रेवेन्यू की बात कही जा रही है दोस्तों इंक्रीज होने की। ऑर्डर देखेंगे आप 264 करोड़ रुपीस का रहा है, were received in quarter three for Santa Cruz hot boxes. इसके बारे में मैंने पिछले क्वार्टर में जब इसके कंप्लीट एनालिसिस का वीडियो बनाया था वहां पे चर्चा की हुई थी, ठीक है। 264 करोड़ के ऑर्डर ऑलरेडी रिसीव हुए हैं क्वार्टर थ्री में सांता क्रूज बॉक्सेस के दोस्तों। आगे बढ़ते हैं चीजों में, वन सेकेंड, आप देखें यहाँ पे orders worth 184 to 185 crore for Yuma may be amended to Santa Cruz. और जो यहाँ का एक बड़ा ऑर्डर था दोस्तों यूमा का, वो अब सांता क्रूज को दिया जा सकता है वहां पे, ठीक है। ये चीजें हैं। आगे बढ़ते हैं चीजों में, आप देखें order worth 500 crore rupees expected from Kaiga five six and six, uh, five, uh, Kaiga five and six reactor दोस्तों, 500 करोड़ रुपए का। Now the clean energy segment is expected to contribute around चार सौ, चार सौ पच्चीस करोड़ नेक्स्ट ईयर के रेवेन्यू में दोस्तों। यानी क्लीन एनर्जी में जो इस बार कमी आई है, जैसा मैंने पहले कहा कि उसको फॉरवर्ड कर दिया गया है क्वार्टर फोर में टू फाइनेंशियल 25 में, और यही कारण है कि जो क्लीन एनर्जी कंट्रीब्यूशन है वो 400 से लेकर के 425 करोड़ का होते दिखाई देगा। Electrolyser orders not included in the guidance for next year. Electrolysers के जो बहुत सारे ऑर्डर्स दोस्तों उसको कंपनी ने अभी तक प्राइसिंग भी नहीं करवाया, जो इस प्रकार के ऑर्डर बुक आपको यहाँ पे चर्चा कही जा रही है, ठीक है। बात कर लेते हैं ऑपरेशनल अपडेट्स में, तो देखिए सेमी क्रायो इंजन जो दोस्तों प्रोजेक्ट है वो पोस्टपोन हो चुका है नेक्स्ट फिस्कल ईयर में। ये एक सेटबैक था कंपनी के लिए। बहुत ही ज़्यादा शानदार एक प्रोग्रेस देखने को मिल रही है development of the S S L V launch vehicle, ठीक है। अब आप समझिए एमटा टेक में जो लोग कहते हैं वो एक कितनी बड़ी प्लेयर है एमटा टेक की, उसके प्रोजेक्ट इस प्रकार के हैं, ठीक है। कैश फ्लोज में, आ, ऑपरेटिंग कैश फ्लोज में लगातार इंप्रूवमेंट की बात कही जा रही है। नेट डेट में बड़ी गिरावट और रिडक्शन करने की बात कही जा रही है। Key loco order transition to Phoenix model. Inventory levels are similar for Yuma and Santa Cruz with few supply and leading development. देखिए कुछ सप्लाई चेन इश्यूज के कारण बहुत सारे जैसे ऑर्डर थे, क्योंकि आप जो देख रहे हैं ना कि ऑर्डर को काफी फॉरवर्ड किया जा रहा है, वो इसीलिए किया जा रहा है, खास करके इनके जो सेंटा क्रूज के जो चीज़ थी वहां पर एक सप्लाई चेन का बड़ा इश्यूज आ रहा था, ठीक है। आगे बढ़ते हैं वन सेकेंड, यहाँ पे यहाँ में हमारी ये है that inventory location for Santa Cruz and Phoenix model, जैसे मैंने कहा इश्यूज कारण अब कुछ चीज़ें यहाँ पे सेंटा क्रूज फिनिक्स मॉडल में करने को पड़ रही हैं, ठीक है। आप कह सकते हैं compensation from Bloom for non fungible Calico inventory, ठीक है। ये आप देखिए, अब आपको लग रहा होगा ये इतने एलियंस क्यों हैं। देखिए मैं इसीलिए इस बार यहीं चर्चा नहीं कर रहा हूँ इस सेंटा क्रूज और ये इन प्रकार की चीज़ों की जो मैंने पहले कहा। अगर आप कंप्लीट एनालिसिस का वीडियो ऑलरेडी एमटा टेक का पिछला देख चुके हैं तो आपको यहाँ चीज़ें उतनी ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं होगी, क्योंकि अगर मैं वापस से उन चीज़ों करने लगूंगा वीडियो बहुत ज़्यादा एक्सपैंड हो जाएगी, ठीक है। अब बात कर लेते हैं क्या फाइनेंशियल आउटलुक की। आप देखें यहाँ पे एबिटा में आप इंप्रूव इंप्रूवमेंट टू 24%, उसमें 24% का इंप्रूवमेंट देखने को मिल रहा है। मार्जिन 28-29% तक जाएंगे दोस्तों फाइनेंशियल 26 में, ठीक है। एबिटा में लगातार इंप्रूवमेंट देखने को मिल रहा है। Incremental revenue from non clean energy segment, और देखिए कंपनी अब अपने आप को डाइवर्सिफाई भी करना चाह रही है और इसीलिए नॉन क्लीन एनर्जी भी रेवेन्यू वहां से रेवेन्यू आने की बात कही जा रही है, ठीक है। अब हाई मार्जिन प्रोडक्ट में डिवीजन बहुत ज़्यादा फोकस कर रही है दोस्तों, और यही कारण है कि 26 को लेकर के इतनी ज़्यादा कंपनी फोकस कर रही है, ठीक है। फ्यूचर ग्रोथ देखेंगे, order book guidance for financial 25। देखिए ऑर्डर बुक यही कहा जा रहा है कि भैया 25 में एक काफ़ी अच्छी आपको इंप्रूवमेंट देखने को मिलेगी। सिविल न्यूक्लियर एक्टिविटीज़ में आपको बढ़ोतरी देखने को मिलेगी, ठीक है। काफ़ी हद तक प्रोग्रेस देखने को मिला सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल प्रोजेक्ट्स में दोस्तों, और सरकार की जो अभी कदम उठाए गए हैं वो एमटा टेक के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। अब बात कर लेते हैं क्या last but not the least की दोस्तों। आप देखें the stock has been sliding since 52 week high of 2920 September. सितंबर में जो कंपनी ने 2920 रुपए का हाई लगाया था, वहां से लगातार आप देखेंगे तो गिरावट होती है आपको दिखाई देगी। और बल्कि जब मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूं तब तो स्टॉक बहुत ही ज़्यादा गिर चुका है, इवन 1900 को तोड़ करके 1800 के आसपास ट्रेड कर रहा है। और आप कह सकते हैं कंपनी जिसका करंट प्राइस में ट्रेड कर रही है, वैल्यूएशन थोड़ी रीजनेबल है। Trading at 21 times fiscal, uh, fiscal 26 estimated earning, and the issue that are being highlighted in December quarter results are largely short term. और जो भी ये इश्यूज कहे जा रहे हैं, चाहे वो लॉजिस्टिक को लेकर को, सप्लाई चेन को लेकर के हो, ऑर्डर्स को पुश करने का हो, सांता क्रूज का जो और फिनिक्स मॉडल का जो इशू है, वो तमाम चीज़ें शॉर्ट टर्म की है, लॉन्ग टर्म में कुछ बड़ा चेंज नहीं होने वाला। And the business expected to recover for next quarter. Besides its quality of business, size of opportunity, capital allocation, strong order pipeline and strategic position, the growing industry should re-rate this stock. ठीक है, तो मैं इसीलिए कह रहा हूं अगर लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर हैं तो आपको एमटा टेक एक काफ़ी अच्छे मौके दे रहा है लॉन्ग टर्म के लिए। लेकिन याद रखिएगा बाजार अभी मिड कैप स्मॉल कैप को बहुत बुरी कदर पनिश कर रहा है, और जब इस प्रकार की गिरावट होती है तो mtar टेक जैसे लोग भी स्टॉक भी नहीं बचते हैं। बट अगर विजन दो चार साल का है तो यही तो मौके होते हैं एक्यूमुलेट करने के for a long term investment. दोस्तों मैं फिर बता दूं, यहाँ कोई भी बाइंग और सेलिंग रिकमेंडेशन नहीं थी। अगर आप इस स्टॉक में निवेशित हैं प्लीज़ कोई भी पोजीशन बनाएं, अपने वित्तीय सलाहकार की सलाह जरूर लीजिएगा। तो ये इस वीडियो का अंत है दोस्तों, जय हिंद।